Mita blog and Rasoi channel पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे रसोई में बन रही है crispy fish fry. Fish fry की रेसिपी। ये रेसिपी के अंत तक ज़रूर देखिए। ये है टेलापिया फ़िश। मैंने यहाँ पर एक किलो फ़िश कट करके अच्छे से वॉश कर लिया है। इसको हम मैरिनेट करेंगे, जिसके लिए यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच red chilli powder, chilli flakes एक चम्मच, गरम मसाला पाउडर एक चम्मच, स्वाद अनुसार नमक, तेल दो चम्मच, नींबू का रस है ये, एक नींबू से आधा नींबू कट करके उसका रस हमने इसमें डाल दिया है एक चम्मच जितना। अच्छे से इस मसाले को हम मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से इसमें पानी नहीं डालेंगे, ऐसे ही मसाला को हम मिक्स करके जो हमारे यहाँ पर मच्छी है, यहाँ पे जो कट लगा हुआ है इसके अंदर अंदर में ये मसाला को हम इस तरीके से उंगली की सहायता से डालेंगे। ये फ़िश फ्राई खाने में बहुत अच्छा लगता है, तो इसकी मैरिनेशन बहुत अच्छे से होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर उंगली के सहायता से बहुत अच्छी तरीके से फ़िश के अंदर तक मसाले को डाल रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं। तो कभी भी इस तरह का जो फ़िश होता है ना, बड़े बड़े फ़िश है, तो इसीलिए इनके अंदर तक मसाला जाए तभी जाके जब हम फ्राई करेंगे खाने में अच्छा लगेगा। तो मसाला अंदर तक जाना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए हम बहुत अच्छे से मसाले से फ़िश पीसेस को कोटिंग कर लेंगे। इस तरीके से मैंने सारे पी मच्छी को आ, मसाला लगा लिया है। अब यहाँ पर मैं दोबारा एक मैरिनेट करना चाहती हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच बेसन, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा पानी, एक चम्मच जितना पानी। इसको थोड़ा सा हम गूलेंगे। अब मैंने जितना भी फ़िश को पहले मैरिनेट किया था वो सारा फ़िश पीसेस को यहाँ पर इस तरीके से जो हमने बेसन गोला है इसे कोट कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो हमारा फ़िश फ्राई होगा वो काफ़ी क्रिस्पी बनेगा, खाने में टेस्ट और बढ़ जाता है क्योंकि हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। ये हम पहले भी डाल सकते थे, लेकिन जब हम लास्ट में इसका कोटिंग करते हैं तो इससे क्या होगा, तो तेल में जाके मसाला ज़्यादा तेल को छुएगा नहीं और क्रिस्पी बनेगा, खाने में बहुत टेस्ट लगेगा। एक बार इस तरीके से आप लोग भी फ़िश फ्राई ज़रूर करके खाइए, ये बहुत स्वादिष्ट होता है। तो यहाँ पर मैंने एक एक करके तेल में फ़िश फ्राई, फ़िश को डाल दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, तेल मैंने मीडियम फ्लेम में गरम कर लिया था। उसके बाद एक एक करके जितना इस पैन में आएगा उतना हम डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन मच्छी को डाल दिया है। मीडियम फ्लेम में तीन से चार मिनट तक हम पहले फ्राई करेंगे एक साइड। एक साइड फ्राई करने में तीन से चार मिनट लग जाएगा। हाई फ्लेम में बिल्कुल ना रखें, नहीं तो जल जाएगा। और दोनों साइड से हम फिर से पलट कर फ्राई करेंगे। तो दोनों साइड से मैंने ढककर भी फ्राई कर सकते हैं आप। मैंने ढक कर के थोड़ी देर, दो मिनट तक रख दिया था। अब हम इसको पलट लेंगे। तो इस तरीके से हम फ़िश को फ्राई करेंगे। आप चाहे तो डीप फ्राई कर सकते हैं, उसके लिए आपको तेल ज़्यादा लेना होगा। तो मैं यहाँ पर शैलो फ्राई कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कैसे भी फ्राई कीजिए, खाने में टेस्ट उतना ही आएगा, क्रिस्पी तभी भी बन जाएगा। तो ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। यहाँ पर हमने सारा फ़िश फ्राई कर लिया है। लाइक कीजिए, कमेंट करके बोलिए कैसा बना है। गरम गरम फ़िश फ्राई ऐसे भी खा सकते हैं या फिर आप दाल चावल के साथ खाइए। Thank you.